हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Khushi star foods में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे कमाल के kitchen tips जो मेरे तो काफ़ी काम आते हैं और मैं उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपके भी काम आएंगे। तो आइए बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आज की पहली टिप देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, जब हम लहसुन छीलते हैं तो इसमें जो डंठल निकलता है ना, इसे आप फेंके ना, संभाल कर रख लें, क्योंकि ये हमारे काफ़ी काम आने वाला है। लहसुन की कलियां मैंने अलग कर ली है और इनको गर्म पानी में डालकर रख दूंगी, जिससे कि इनका छिलका आसानी से उतरेगा। डंठल मैंने अलग निकाल लिए है। इनका मैं क्या करने वाली हूँ, देखिए, जब मैं कोई दाल स्टोर करके रखती हूँ, जैसे कि मैंने चना दाल ली है और साबुत मूंग लिया है, इनको स्टोर करके रखने वाली हूँ और इनमें ये लहसुन के डंठल डालकर रख दूँगी। इससे हमारी जो दालें हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी, इनमें कीड़े नहीं लगेंगे। आप चावल भी स्टोर करके रख रहे हैं तो उसमें भी ये लहसुन के डंठल डालकर रख सकते हैं। एक दूसरा तरीका और बताती हूँ आपको। आप सरसों का तेल लें और 3-4 ड्रॉप हम सरसों के तेल की इनमें डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना, 3-4 ड्रॉप डालें बस, और इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तेल की इनके ऊपर अच्छे से कोटिंग हो जाएगी। इसके बाद इनको स्टोर करके रखेंगे तो आपकी जो दालें हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी।
देखिए, बरसात के दिनों में जो भी साग सब्जियां हैं ज़्यादा महंगी हो जाती है और जब हमें कुछ सस्ता मिलता है तो हम ज़्यादा ही लेकर आते हैं। नींबू, अदरक वगैरह ऐसी चीज़ें हैं कि हम अपने किचन में रखते ही हैं और नींबू हम ऐसे ही लाकर रख देते हैं तो नींबू जल्दी ख़राब होने लग जाते हैं, फिर हम इनको फेंकते हैं, हमारी वेस्टेज हो जाती है। वैसे तो नींबू को स्टोर करने के काफ़ी सारे तरीके हैं, लेकिन एकदम सिंपल सा है। आपको जिपलॉक पाउच लेना है। पहले तो आप नींबू को पंखे की हवा में रख दें, फिर कपड़े से पोंछ लें ताकि इनका मॉइस्चर दूर हो जाए, ये गिल्ले नहीं होने चाहिए। फिर क्या करेंगे कि जिपलॉक पाउच में इनको डालकर फ्रिज में रख देंगे। 12-15 दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, फ्रेश रहेंगे। इसी तरह से आप अदरक भी डालकर रख सकते हैं।
ये वाली टिप मेरी चाय पत्ती को लेकर है। देखिए फ्रेंड्स, जब हम मार्केट से चाय पत्ती लेकर आते हैं तो लाते ही तुरंत पैकेट खोला, डब्बे में डाला और यूज़ करने लग जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, ऐसी गलती आप बिल्कुल भी ना करें। जब आप चाय पत्ती लेकर आएँ तो चाय पत्ती को ना पहले मोटे वाली छलनी में डालकर अच्छे से छान लें, उसके बाद ही डब्बे में भर कर रखें। ये मैंने आटा छानने वाली छलनी ली है, इससे चाय पत्ती को छान रही हूँ। मोटे दाने छलनी में रह जाते हैं और जो पाउडर सा है यानी छोटे छोटे पार्टिकल्स है चाय पत्ती के, वो नीचे प्लेट में आ जाएंगे, वो हमें काम में नहीं लेने। चाय पत्ती की पहचान उसके मोटे दाने से की जाती है। चाय पत्ती को छान कर मैंने डब्बे में भर दिया है और जो प्लेट में पाउडर सा बच गया ना चाय पत्ती का, फ्रेंड्स, इसमें निकोटीन की मात्रा काफ़ी अधिक पाई जाती है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है, तो इसे हम काम में नहीं लेंगे। आपने प्लांट्स लगा रखे हैं तो उसमें डाल दें। दूसरा कि चाय पत्ती की शुद्धता की पहचान आप कैसे करें। आप कॉटन का वाइट कपड़ा लें, कपड़े को अच्छे से गीला कर लेना है और 1-2 चम्मच चाय पत्ती हम कपड़े में डालेंगे, इसकी पोटली बना लें और इसको ना 20-25 मिनट के लिए हम रख देंगे।
20-25 मिनट बाद चेक करेंगे, अगर चाय पत्ती में मिलावट होगी तो कपड़े में अच्छा खासा रेड कलर आ जाएगा, मिलावट नहीं होगी तो कपड़ा हमारा साफ़ होगा। देखिए कपड़े में से मैंने चाय पत्ती निकाल ली है और कपड़ा हमारा साफ़ है। इसका मतलब चाय पत्ती में मिलावट नहीं है, चाय पत्ती हमारी शुद्ध है। तो फ्रेंड्स ये यूज़फुल टिप्स आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें।
देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास इस तरह के जो ढक्कन होते हैं कढ़ाई के, फ्राई पैन के या कढ़ाई में हैंडल वाली जगह पेस्ट लगे होते हैं, तो इस तरह के बर्तन हैं जिनमें पेस्ट लगे हुए हैं, धीरे धीरे ये ख़राब होने लग जाते हैं, इनमें जंग लग जाता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है कि आप कोई भी नेल पेंट लें और जहाँ पर पेस्ट लगे हुए हैं ना वहाँ पर नेल पेंट की अच्छे से कोटिंग कर देंगे पेच के ऊपर। इससे ये डायरेक्ट पानी के कॉन्टेक्ट में नहीं आएंगे और ये जल्दी से ख़राब नहीं होंगे, इनके ऊपर जंग नहीं लगेगा। तो इस तरह से आप इनको नेल पेंट से कवर कर दें, ये जल्दी से ख़राब नहीं होंगे। ये वाली टिप मेरी रोटियों को लेकर है। देखिए फ्रेंड्स, जब हम रोटियां सेकते रहते हैं, 5-4 रोटी सेक लेते हैं, कई बार तवे के ऊपर रोटी लग जाती है, तवा ज़्यादा गर्म हो गया और दूसरी रोटी बनाते हैं वो अच्छी नहीं बनती, जली हुई बन जाती है या आटा ज़्यादा लग गया है जिसके कारण रोटियां तवे के ऊपर चिपक जाती है, जल जाती है और जो बिगनर्स हैं उनके साथ ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। तो देखिए आप क्या करें कि रोटियाँ लग रही है तवे पर, आप क्या करें कि तवे को पहले तो अच्छे से साफ़ कर लेना है और तवे के ऊपर थोड़ा सा देसी घी या सरसों का तेल लगाकर टिश्यू पेपर की सहायता से अच्छे से फैला दें। फिर आप रोटियां सेकें, इससे ना आपकी रोटियां एकदम परफेक्ट बनेगी और तवे के ऊपर ना बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी, सारी रोटी एकदम साफ़ सुथरी बनेगी। तो बिगनर्स के लिए ये टिप बहुत ही यूज़फुल है, आप भी इसे ज़रूर आजमाएं। अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही मज़ेदार पराठे की रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले हम गार्लिक बटर बनाएंगे। देखिए जब हम बाज़ार से गार्लिक बटर लेकर आते हैं तो काफ़ी महंगा आता है, तो आप गार्लिक बटर घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए देखिए तड़के पैन में मैंने 1 चम्मच देसी घी डाला है और 2 चम्मच के लगभग बटर है। घी के साथ बटर को मेल्ट करते हैं ना तो बटर जलता नहीं है। बटर और घी अच्छे से मेल्ट हो गए हैं। 15-20 मैंने लहसुन की कली ली थी, इनको महीन वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब क्या करेंगे कि फ्लेम को लो करेंगे और लहसुन को हम घी और बटर के साथ थोड़ी देर के लिए पका लेंगे ताकि इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। ध्यान रहे कि इनको जलाना नहीं है, बस इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। फ्लेम को ऑफ करेंगे। 1 चम्मच ओरिगनो डालेंगे, ओरिगनो से ना बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। 1 चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है। आपका अनसोल्टेड बटर है तो आप नमक थोड़ा ज़्यादा डाल लें और सोल्टेड बटर है तो 1 पिंच मैंने नमक डाला है देखिए, और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। हमारा गार्लिक बटर तैयार है, इसे साइड में रखेंगे। और अब मैं इसे पराठा बनाने वाली हूँ। तो ये मैंने चपाती बेल ली है।
जितना फ्लेवर आप खाना पसंद करते हैं गार्लिक का, उतना ये मसाला डालें और रोटी के ऊपर अच्छे से लगाएंगे। जिस शेप में आप ये पराठा बनाना चाहते हैं उस शेप में बना लें। लच्छा पराठा ट्रायंगल शेप में या जैसे बनाना चाहते हैं, ये गार्लिक बटर लगाएं और पराठा बेल लें। तो ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा पराठा बन जाता है। जैसे आप garlic bread बना रहे हैं तो आप ये पहले से ही बना कर रख सकते हैं। 5-4 दिन के लिए एक बार बना कर रख लें। बच्चों को टिफ़िन में देना है, आप सैंडविच बना रहे हैं तो उसके ऊपर भी लगा सकते हैं या garlic bread बनाकर दे सकते हैं, पराठे भी बनाकर खा सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने पराठा बेल लिया है। अब इसे सेक लेंगे, घी या बटर में सेक लें। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं। यदि आप भी अलग अलग फ्लेवर के पराठे खाना पसंद करते हैं तो एक बार ये गार्लिक बटर वाला पराठा भी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, आपका फेवरेट बन जाएगा। आप बच्चों के टिफ़िन में पैक करके दीजिए, चाय के साथ खाइए या दही के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गया। उलटते पलटते लो फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी कर लेना है। आप ट्रैवल में जा रहे हैं तो पैक करके ले जा सकते हैं, साथ में अचार रख लें या आप इनको वैसे भी खा सकते हैं। तो ये हमारे मज़ेदार से पराठे बन जाते हैं। और आपने देखा गार्लिक बटर बनाना कितना आसान है, आप घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। 5-4 दिन के लिए बनाकर रख लें। और ये देखिए अंदर कितनी अच्छी लेयर आई है और ये अलग फ्लेवर का पराठा तैयार है।
तो फ्रेंड्स, आज की थी मेरी ये टिप्स। मैं उम्मीद करती हूँ ये आपके भी काम आएगी। टिप्स यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलती हूँ एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care, good bye and thanks for watching.